हेलो फ्रेंड्स, आज के हम इस video में जो है din jaldi jaldi dhalta hai पढ़ेंगे। इसे जो है हरिवंश राय बच्चन जी ने लिखा है और ये क्या है, गीत है। तो पहले वाली video में मैं जो है आत्म परिचय पूरा कवर करवा दिया मैंने। अब हम जो है एक गीत पढ़ेंगे, din jaldi jaldi dhalta hai. आपको ये याद रखना है किसने लिखा है और ये जो क्या है, गीत है। और इसका नाम भी याद रखना, din jaldi jaldi dhalta hai.
तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू की चार पंक्तियाँ। हो जाए ना पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो है दूर नहीं, ये सोच थका दिन का पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है, दिन जल्दी जल्दी dhalta hai. सबसे पहले आता है संकेत। संकेत में आता है कि आपने जो पंक्तियाँ ली हैं आप कहाँ से कहाँ तक इसकी व्याख्या करने वाले हो। तो हम करने वाले हैं हो जाए से लेकर jaldi jaldi dhalta hai तक, ये चार लाइन का ही करके ऐसे करके डैश डैश कर देते हैं। उसके बाद आता है संदर्भ। तो संदर्भ में यही आता है कि आपने जो ये पंक्तियाँ, ये जो चार लाइन ली है, ये कहाँ से ली है और इसके कवि जो है कौन है। संदर्भ जो है सेम ही रहता है, बस जो है चैप्टर के नाम और कवि के नाम बदलते रहते हैं। जैसे प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्यपुस्तक की आरो, प्रस्तुत पंक्तियाँ हमारी पाठ्यपुस्तक की आरो भाग दो में संकलित, यानी उससे ली गई, किससे, din jaldi jaldi dhalta hai से ली गई है। और ये पंक्तियाँ किसने लिखी, हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा रचित, यानी उनने जो लिखा था गीत किससे, निशा निमंत्रण से उद्धृत है, यानी उन्होंने एक गीत लिखा था निशा निमंत्रण, उसके बीच में से जो है ये पंक्तियाँ ली गई हैं, यानी ये जो कंप्लीट किया उनके बीच में से किया है। ये भी क्या है, निशा निमंत्रण गीत है, उसके बीच में से लिया गया है, इसलिए यहाँ पे लिखा है उद्धृत है। आप चाहे तो पंक्तियाँ लिख सकते हो या काव्यांश लिख सकते हो, दोनों ही कविता में आती है, इसलिए पंक्तियाँ और काव्यांश आप दोनों ही लिख सकते हो कि प्रस्तुत काव्यांश या प्रस्तुत पंक्तियाँ। तो आपको जो है अपने हिसाब से भी आप लिख सकते हो। तो आपको यही याद रखना है कि आपने हिंदी की कौन सी पाठ्य पुस्तक से लिया है, आरो भाग दो से। इसका जो है नाम क्या है, din jaldi jaldi dhalta hai, ये क्या है, काव्यांश है, यानी ये क्या है, गीत है। और ये पंक्तियाँ जो है किसने लिखी है, हरिवंश राय बच्चन जी ने लिखी है। और ये कहाँ से ली है उन्होंने, ये पंक्तियाँ भी निशा निमंत्रण से ली है। बढ़ते हैं आगे। प्रसंग में ये बताया जाता है कि ये जो पंक्तियाँ ली गई हैं, ये जो काव्यांश दिया है, ये जो चार लाइनें यहाँ पे लिखी हैं, तो ये जो है इसमें कवि क्या बताना चाह रहे हैं, ये आपको समझने के बाद ही पता चलता है, पर आप अभी पहले समझ लीजिए कि इसमें कवि ने क्या बताया कि कवि ने मनुष्य यानी जो पथिक है, मनुष्य का जो पथिक जो रास्ते में चलते हैं उन्हें पथिक बोलते हैं, कि जीवन की यात्रा का वर्णन किया है। यानी कवि ने ये बताया कि जो मनुष्य है, ये पथिक है, उसकी जीवन की यात्रा का क्या है, वर्णन किया है। तो शुरू करते हैं। हो जाए ना पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो है दूर नहीं। अब इसकी व्याख्या देखते हैं कि कवि पथिक के जीवन का वर्णन करते हुए ये कहते हैं कि पथिक अपने गंतव्य में पहुंचकर लक्ष्य प्राप्त करने के लिए प्रातः चलना प्रारंभ करता है। तो मान लीजिए पथिक है, यानी पथिक वही होते हैं जिसकी मंजिल जो रास्ते में चलते हैं वो पथिक कहलाते हैं, अपनी मंजिल जो पाने के लिए लगे रहते हैं वो पथिक होते हैं।
तो मान लीजिए आप पथिक है और आपकी मंजिल है कि आपको जो है घर पर पहुंचना है और घर पर पहुंचकर जो है खाना खाना है। आप हो पथिक और आप क्या कर रहे हो अपने गंतव्य, यानी अपने गंतव्य क्या, अपनी मंजिल, आपकी मंजिल क्या है, घर पहुंचना। और घर पहुंच के आपको क्या लक्ष्य प्राप्त करना है कि आपको वहाँ पे जाके क्या करना है, खाना खाना है। स्कूल से छुट्टी होने के बाद आपका लक्ष्य क्या हो गया कि हमको जो खाना खाना है, तो आपका लक्ष्य हो गया, गंतव्य क्या हो गया, आपका घर हो गया और पथिक आप खुद हो। ऐसे ही कवि क्या कह रहा है, जो पथिक है यानी जो जिनको लक्ष्य प्राप्त करना रहता है, जो काम करते हैं, दिन भर मेहनत करते हैं, तो उनके लिए बोल रहे कि वो क्या करते हैं, सुबह से प्रातः चलना प्रारंभ करते हैं, यानी सुबह से जो है चलते हैं और सारा दिन जब मेहनत करते काम करते तो क्या होता है, उनको थकान का अनुभव होता है। ये कवि क्या कह रहे हैं कि ये सोच थका दिन का पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है, दिन जल्दी जल्दी dhalta hai. ये सब जब कवि सोच लेता है कि उसको जो थकान का अनुभव होता है, ये सब सोचता है, तो दिन का पंथी, पंथी यानी पथिक जो चल रहा है उस रास्ते पे, वो जब उसको थकान होती है, उसको अपनी मंजिल में भी पहुंचना है, तो ये सब सोच के उसके मन में क्या ख्याल आता है कि मुझे जो जल्दी जल्दी चलना चाहिए। इसलिए यहाँ पे लिखा है, किंतु सूर्यास्त का दृश्य देखते ही उसके मन में विचार आता है कि मेरा गंतव्य अब ज़्यादा दूर नहीं है। ये देखते जब सूरज को आप देखते हो तो आ जाता है कि दिन जो है ढलने वाला है। फिर सबके मन में यही ख्याल आता है कि सूरज ढलने वाला है तो सबको अपने अपने घर टाइम पर पहुंचना है। तो कोई भी पथिक यानी कोई भी पथिक जो रास्ते पे चल रहा है राहगीर, ये सब बात उनके लिए है। वो आप भी हो सकते हैं, मैं भी हो सकती हूँ, कोई भी हो सकता है। ये कवि क्या कह रहा है, किंतु धीरे धीरे चलने से रास्ते में ही रात का समय व्यतीत ना करना पड़े, ये सोचकर थकान से चूर राहगीर भी तेज़ी से अपने कदम बढ़ाता हुआ चलने लगता है। कोई भी पथिक जो अपने रास्ते में चल रहा है वो हमेशा यही सोचता है कि जो है वो कोई भी काम करे तो धीरे धीरे ना करे, रास्ते में चल रहा है तो वो धीरे धीरे ना पड़ चले, क्योंकि रात हो जाएगी तो वो अपनी मंजिल तक पहुंच नहीं पाएगा। जैसे कोई किसान है, अगर वो काम कर रहा है तो वो यही सोचेगा कि मैं काम अपना ख़त्म कर लूँ और जल्दी से घर पहुँच जाऊँ। तो वही बोल रहा है, वो यही सोचता है कि धीरे धीरे जो मैं रास्ते में कदम ना रखूँ, जल्दी जल्दी करूँ, और इतनी थकान रहती है उसके बावजूद भी वो क्या करता है कि यही रहता है अब इतना थक गया हूँ तो घर जाना है। तो कितनी भी थकान क्यों ना हो लेकिन आराम अपन को घर पे ही मिलता है। तो वही बोल रहा है कि ये सोचकर थकान से चूर जो राहगीर होता है, जो मेहनत करके आता है, वो कदम जल्दी जल्दी बढ़ाता है कि मुझे अपने घर जाना है, अपने फैमिली के पास जाना है। तो यही सब बात जो है यहाँ पे की है। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये समझ में आ गई होगी। इसमें जो पथिक की बात कही, जो राहगीर है, जो रास्ते पे चलते हैं, उनके बारे में कवि ने यहाँ पे बताया है। जो हम सेकंड काव्यांश की तरफ चलते, सेकंड पंक्ति हमारी क्या है, बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे, ये ध्यान परों में चिड़िया के भरता कितनी चंचलता है, दिन jaldi jaldi dhalta hai. इसमें भी आपको सबसे पहले संकेत लिखना है, तो हमने कहाँ से लिया, बच्चे से लेकर jaldi jaldi dhalta hai, तो इसकी हम पूरी व्याख्या करेंगे। संदर्भ जो है बिल्कुल वही का वही आएगा, क्योंकि हम जो है वही कर रहे हैं, एक गीत ही कर रहे हैं।
अब यहाँ पे प्रसंग चेंज हो जाएगा कि इसमें जो है क्या बताना चाह रहे हैं कवि। तो इन पंक्तियों में कवि ने क्या बताया है कि पक्षी के उसके बच्चों के प्रति वात्सल भाव का सजीव चित्रण किया है। यानी जो पक्षी है, यानी जो चिड़िया है और चिड़िया के बच्चे हैं, उन दोनों के प्रति जो है वात्सल भाव, यानी माँ का बच्चे के प्रति और बच्चे का माँ के प्रति जो है वात्सल जो भाव है, प्रेम है, उसका क्या किया सजीव चित्रण किया है, यानी इसके बारे में बताया है। अब बढ़ते हैं हमारी व्याख्या की तरफ। बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झाँक रहे होंगे। तो प्रत्याशा क्या होती है? प्रत्याशा में मतलब होता है आशा, आप किसी पर आशा कर रहे हो, भरोसा कर रहे हो, आपको जो है किसी का इंतज़ार है कि हाँ ये आएगा ही, तो वही होती प्रत्याशा। नीड़ों से झाँक रहे होंगे। अभी यहाँ पे नीड़ों का मतलब क्या है? नीड़ों मतलब चिड़िया का घोंसला होता है, जो चिड़िया का घोंसला बनाती है चिड़िया, उसमें अपने बच्चे रखती है, तो वही होता है नीड़ों से झाँक रहे होंगे, यानी चिड़िया के घोंसला। अब जो इसकी व्याख्या समझते हैं। कवि चिड़िया पक्षियों के बारे में कहता है कि प्रातःकाल से भोजन की तलाश में निकली चिड़िया शाम निकट आते ये सोचने लगती हैं कि उसके बच्चे घोंसलों से इस आशा में झाँक रहे होंगे। कवि किसके बारे में कह रहे हैं? चिड़िया, जो कि एक पक्षी होती है, वो क्या करती है? प्रातःकाल निकल जाती है, यानी सुबह से निकल जाती है, किसमें? भोजन की तलाश में। उनकी जो माँ रहती है वो भोजन की तलाश में निकल जाती हैं। और जब शाम निकट आती है, यानी शाम होने वाली रहती है, तब वो ये सोचने लगती है कि उनके जो बच्चे हैं वो घोंसलों से इस आशा में झाँक रहे होंगे कि उनकी माँ भोजन लेके आएगी। अब आपने बच्चों को तो देखा ही है कि बच्चे जो है हमेशा जो है किसी भी जिद में या कुछ भी चीज़ मंगाई, जैसे आपने मम्मी से कुछ मंगाया कि मम्मी मेरे लिए आइसक्रीम ले आना, तो आप भी इंतज़ार करते हो कि मम्मी आएँगे शाम को आइसक्रीम लेके आएँगे, या पापा आएँगे शाम को तो आइसक्रीम लेके आएँगे। तो इस तरीके से हम भी जो एक आशा में रहते हैं कि कब आएँगे, कब हम खाएँगे। तो इस तरीके से उनके बच्चे भी, यानी जो चिड़िया के बच्चे हैं, वो भी प्रत्याशा में होंगे, यानी आशा में, यानी एक उम्मीद से जो है झाँक रहे होंगे घोंसलों से कि उनकी माँ जो है कब भोजन लेकर आएगी। आगे कवि क्या कह रहे हैं कि ये ध्यान परों में चिड़ियों के भरता कितनी चंचलता है, दिन जल्दी जल्दी dhalta hai. तो इसमें कवि क्या कह रहे हैं कि जब ये ख्याल जो चिड़िया के मन में आता है तो उसके जो पंख है वो चंचलता से भरने लगते हैं और वे तेज़ गति से उड़ने लगती है और दिन जल्दी जल्दी dhalta hai. ये बहुत ही कॉमन सी बात है, जो हमारे माँ बाप होते हैं उनके मन में यही विचार आता है, हमारे बच्चों के लिए इतना प्रेम रहता है कि वो कितने भी थक जाएं पर वो कल उठ के जो है फिर मेहनत करने जाते हैं, क्योंकि उनके मन में भी यही ख्याल रहता है कि हमें जो बच्चों को अच्छे से पढ़ाना लिखाना है, बहुत बड़ा बनाना है। तो ऐसे ही चिड़िया के मन में भी यही ख्याल आ रहा है कि उसके जो बच्चे हैं वो भूखे होंगे, तो इस आस में जो है, इस आशा में ये सोचते हुए उसके पंख जो है चंचलता भरने लगते हैं, यानी वो थक तो इतनी जाती है लेकिन फिर भी उसके जो पंख हैं वो ये सोचते हुए फिर से आगे बढ़ने लगते हैं, यानी पंख अच्छे से फैलने लगते हैं। इसी के साथ वो क्या करती है, तेज़ गति से उड़ने लगती है, तेज़ी से उड़ के जो अपने बच्चों के पास जाने के लिए वो करती है, क्योंकि उसके बच्चे जो है भूखे होंगे, उसका इंतज़ार कर रहे होंगे, और दिन जल्दी जल्दी ढलने लगता है।
तो उम्मीद करती हूँ आपको ये वाला भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले पे। नेक्स्ट वाले काव्यांश को देखते हैं। मुझसे मिलने कौन विकल, मैं हूँ किसके हित चंचल। ये प्रश्न शिथिल करता पद को भरता उर में विहलता है, दिन जल्दी जल्दी dhalta है, दिन jaldi jaldi dhalta है। में संकेत में क्या आएगा, मुझसे मिलने से लेकर din jaldi jaldi dhalta है तक। संदर्भ में वही आएगा क्योंकि हम जो है ये एक गीत यही चल रहा है हमारा, din jaldi jaldi dhalta है। प्रसंग में कवि क्या कह रहे हैं कि इन पंक्तियों में कवि ने अपने मन की पीड़ा को व्यक्त किया है। जब आप ये पढ़ोगे तब आपको समझ में आएगा कि इन पंक्तियों में कवि ने क्या बताया, अपनी पीड़ा बताई है। तो वो हम व्याख्या में समझते हैं, फिर आप अपने मन से भी प्रसंग लिख सकते हो। मुझसे मिलने को कौन विकल, मैं हूँ किसके हित चंचल। ये प्रश्न शिथिल करता पद को भरता उर में विह्वलता है, din jaldi jaldi dhalta है, din jaldi jaldi dhalta है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ विकल्प का मतलब क्या होता है, इंतजार करना या व्याकुल होना। शिथिल का मतलब है कि अब कोई शक्ति ना बची हो, वो हार गया हो, थक गया हो, या जो है अब ढीलापन दिखा रहा हो, तो वो होता है शिथिल। भरता उर में विह्वलता, उर क्या होता है, सीना होता है, हृदय, जो हमारा हृदय होता है उसमें क्या भर रहा है, विह्वलता, यानी विह्वलता यानी होती है बेचैनी आना, घबराहट होना, तो वो होता है विह्वलता। आप शुरू करते हैं। मुझसे मिलने को कौन विकल, मैं हूँ किसके हित चंचल। तो इसमें कवि क्या कह रहे हैं, कवि जो है स्वयं से प्रश्न कर रहे हैं, यानी खुद से प्रश्न कर रहे हैं कि जो है मुझसे मिलने को कौन व्याकुल है। इसलिए पहली लाइन में ये लिखा है कि मुझसे मिलने को कौन विकल, यानी मुझसे मिलने के लिए कौन व्याकुल है, कौन जो है उनका इंतज़ार कर रहा है कवि का। ये कवि क्या कह रहे हैं कि मैं किसके हित के खातिर जो है तेज़ी से चलूँ, इसलिए यहाँ पे बोला है मैं हूँ किसके हित चंचल, यानी किसके खातिर जो है वो तेज़ी से चलें। तो किसके हित यानी किसके खातिर जो है तेज़ी से चलें वो। यहाँ पे चंचल का मतलब क्या है, तेज़ी से चलने का मतलब है कि जो है किसके लिए वो चलें आखिर तेज़ी से। कवि आगे क्या कह रहे हैं कि ये प्रश्न शिथिल करता पद को भरता उर में विह्वलता है, यानी कवि क्या कह रहे हैं कि जो है कवि हैं उनके हृदय में, यानी उर में क्या हो रहा है, हृदय में बार बार क्या है ये प्रश्न जो है उठता है, जिससे एक और जहाँ पैरों की गति में ढीलापन, जिससे क्या हो रहा है कि एक और क्या हो रहा है उनके पैरों में क्या है ढीलापन आ रहा है, यानी अर्थात कमी आ रही है, वो चल नहीं पा रहे हैं, क्योंकि उनके मन में क्या हो रहा है बार बार यही प्रश्न आ रहा है कि वो जो है किसके खातिर जो है तेज़ी से चलें। वहीं दूसरी ओर क्या हो रहा है, कवि के हृदय में प्रेम वेदना से बेचैनी होने लगती है क्योंकि दिन jaldi jaldi ढलने लगा है। वहीं दूसरी ओर क्या हो रहा है उनके मन में यानी उनके हृदय में क्या हो रही है, एक बेचैनी सी होने लगती है क्योंकि क्या हो रहा है din jaldi jaldi ढलने लगा है। यानी एक और उनको प्रश्न आता है कि मैं किसके खातिर तेज़ी से चलूँ, और एक और उनके मन में वेदना यानी बेचैनी भी होने लगती है क्योंकि क्या हो रहा है din jaldi jaldi ढलने लगा है, क्योंकि दिन जो है jaldi jaldi dhalta है।
आप ऐसे भी समझ सकते हो कि जब आपके एग्ज़ाम का टाइम होता है, जब आप पेपर देने जाते हो तो आपके मन में भी एक बेचैनी होती है। वहीं दूसरी ओर क्या होता है कि आपको जो है ढीलापन आ जाता है। ढीलापन कैसे, पेपर देना रहता है लेकिन डर भी लगता है कि पेपर जो है किस तरीके से देंगे, कैसा आएगा, क्या होगा, पास होंगे नहीं होंगे, अच्छे मार्क्स आएंगे कि नहीं। तो इस तरीके से आपके मन में भी क्वेश्चन होता है। तो ऐसे ही जो है कवि के मन में भी यही फीलिंग आ रही थी। तो ऐसे ही वो भी क्या होने लगे थे, बेचैन होने लगे थे। तो ये जो पद्यांश है इसकी संदर्भ प्रसंग सहित व्याख्या करने का चार नंबर में आएगा। मैंने आत्मपरिचय में आपसे जो है तीन नंबर में बोला था, तो वो जो है मुझसे मिस्टेक हो गई थी, चार नंबर में ही आता है। विशेष लिखने पर आपको जो है एक नंबर मिलता है, बाकी सब एक एक नंबर इनके मिलते हैं। विशेष को लेकर आपको घबराना नहीं, विशेष में क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है, मैं आगे आपको जो आपके विशेष दे देती हूँ तो आप उस तरीके से लिख लेना। तो विशेष में सिंपल यही होता है कि आपको जो इसमें क्या समझ में आया, उसमें आपको क्या खास लगा, बस वही पॉइंट करके यहाँ पे लिखना रहता है। ज़रूरी नहीं है कि इसमें पाँच छः पॉइंट बना के विशेष में लिखना है, नहीं, क्योंकि चार नंबर के हिसाब से आता है तो आपको उस हिसाब से ही करना है। तो आप दो या तीन पॉइंट बना के लिख सकते हो, बहुत ही ईजी होता है। मैं आपको समझाती हूँ कैसे। तो आपको आत्म परिचय वाले में भी जो है विशेष लिखना है। विशेष में ऐसा कुछ नहीं है कि आप डर जाओ विशेष क्या होगा, व्याख्या के नीचे विशेष लिखना, उसमें जो भी पॉइंट आपको अच्छा लगना वो लिख देना है। आज के बाद आपको कभी भी विशेष से डरना नहीं है कि विशेष जो है इसमें कैसे लिखना है क्या लिखना है। मैं आपको बताती हूँ, बहुत ही सिंपल होता है और आपको ज़्यादा इसमें टाइम वेस्ट भी नहीं करना है कि हम जो विशेष पे फोकस कर रहे हैं। आपको मेन जो है इसका संदर्भ याद रखना है, कहाँ से लिए, क्या है, प्रसंग में क्या है, क्या बताना चाह रहा है कवि, और व्याख्या विशेष में आप लिख सकते हो मन से। पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि विशेष में क्या होता है, अपन को अलंकार लिखना पड़ता है, छंद रस लिखना रहता है, लेकिन आपको सबके याद नहीं हो पाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको लिखना ही लिखना है, क्योंकि हमें नहीं पता कि किसमें कौन सा छंद आ रहा है, किसमें क्या रस आ रहा है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको यही लिखना है। ये लाइन हमेशा सब में फिक्स रखना है कि भाषा जो है सरल एवं सहज है। और सेकंड में आपको ये लिखना है कि भाषा में जो है खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है, ये सब में कॉमन आता है। आप ये लिख सकते हो कवि इस पद्यांश में जो है स्वयं से प्रश्न कर रहे हैं, या लिख सकते हो इसमें उन्होंने अपनी पीड़ा व्यक्त की है, तो इस तरीके से विशेष लिख सकते हो। तो इस तरीके से दो तीन पॉइंट लिख के विशेष खत्म हो जाता है और हमको जो है इससे एक नंबर मिलता है। तो इस तरीके से चार नंबर में डिवाइड हो जाता है। यहाँ पे जो है मैं आपको लाइन से विशेष दे रही हूँ तो आपको जो है अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो विशेष देखो सब में कॉमन है, एक दो लाइन ही सब में अलग अलग लिखनी रहती है, बाकी सब कॉमन रहता है। तो भाषा सरल एवं सहज है, इसमें खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है और जल्दी जल्दी में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार। तो ये तीन लाइन जो है इन तीनों में आएंगी, तीनों पद्यांश में आपको लिखना ही है क्योंकि कॉमन है सब में। यहाँ पे दिया हुआ है कि जल्दी जल्दी में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, तो वो कैसे मैं आपको बता देती हूँ। पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार वहाँ होता है जहाँ जो एक ही वर्ण की बार बार आवर्ती होती है। यहाँ पे जो जल्दी जल्दी दिया है वो आपको जो पूरे पद्यांश में देखने को मिलेगा, इसलिए यहाँ पे क्या पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, क्योंकि जल्दी जल्दी क्या रिपीट हो रहा है।
अब आपको समझ में आ गया होगा कि पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार क्यों है यहाँ, तो आप कर लोगे। तो मिलता है नेक्स्ट video में। नेक्स्ट video में जो मैं क्वेश्चन आंसर कराऊंगी। अगर video पसंद आए तो video को लाइक जरूर कीजिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट video में। Thanks for watching.